हाई फ्रेंड्स सबसे पहले हमने लेना है एक कप बेसन और उसको हम चान लेंगे आप सीधा कड़ाई में ही इसे चान लेजे क्योंकि हमें अभी से भूनने के लिए रखना होगा तो देखिए चानने से सारी गुटलिया निकल जाएंगी और बेसन हमारे पास आ जाएगा उस और एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे ये इस तरीके से बस अब उसके बाद हमने लहना है एक कप गरम घी और वह गरमघी हमने इसमें मिक्स करते जाना है और बिना गुटली का एक मिक्स्चर या बैटर हमें तयार करना है यह देखे इस तरीके से आप चाहें तो विस्क की मदद से भी ऐसा कर सकते हैं तो बस यह तयार है अब चलते हैं दोस्तों चाशनी बनाने जिसके लिए मैंने ली है एक कप शकर मैं निकालके और यह देखे अंगुठे और उंगली के बीच में ऐसे एक तार बनने लगे तो मतलब चाशनी बिलकुल तयार है तो बस अब इसमें हम डालेंगे जो हमारा बेसन और घी का मिक्स्चर था वो और हाँ एक चीज का ध्यान ज़रूर रखें गैस इस समय सबसे कम देना है और इसे पकने देना है फिर हम लेंगे आधा कब गरम घी और हम उसे 2-3 इंटरवल में धिरे-धिरे करके डालते रहेंगे यह देखे जब आपको लगे कि अच्छे से पकने लगा है बबल जाने लगे है तो बस मैने पहला इंटरवल डाल दिया है घी का अब मैं अ काम पे रखने है नहीं तो यह सही से सेट नहीं होगा और कच्छा रह जाएगा तो दूस्तों जैसे ही आप देखें कि देखें यह कढ़ाई छोड़ने लगेगा और एक साथ आने लगेगा इसका मतलब कि यह बिल्कुल तयार है बस आप कोई देर नहीं करने है आपने फट संद्रा से बीस मिनिट में थेंडा हो जाता है लेकिन मैं एघन्टे बादि से काट रही हूं यह देखें एगन्टेबाद आप इसके साइट सको काट लीजे इस तरीके से यह रिलीज हो जाएगा आरहम से यह देखें और बस अब मंद चाहे आकार में आप ऌट सकते हैं यह एकदम सौफ्ट सौफ्ट माईसोर पाक बन के तयार हुआ है, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजे, बाबाई and टेक केर.